आज की वीडियो में बात करेंगे कि इंट्राडे में ट्रेडिंग किस तरह से की जाती है ग्रो एप्लीकेशन पर। सबसे पहले आपको अपने एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सर्च का। यहाँ से आप अपना कोई भी स्टॉक को सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे कि मान लीजिए हम कनारा बैंक को सर्च करते हैं तो हमने यहाँ पर कनारा बैंक सर्च किया तो इसके बाद हमारे सामने इंटरफेस इस तरह का शो करता है। आप देखेंगे यहाँ पर ऑप्शन मिलता है इसका प्राइस का, नीचे आपको इसका प्लस दिखाई देता है यानी कि प्रॉफिट में है अभी, और नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा बाय और सेल का। सिंपल सा आपको क्या करना है, बाय वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आप देखेंगे यहाँ पर सबसे मेन प्रोसेस ओपन हो जाता है। अब आपके सामने यहाँ पर इसका प्रोसेस दिखाई देता है कि आप एनएसई या बीएसई में बाय करना चाहते हैं तो आपको एनएसई और बीएसई का प्राइस यहाँ पर शो करेगा। नीचे आप देखेंगे तो आपको ऑप्शन मिलेगा डिलीवरी इंट्राडे एमटीएफ का। आपको यहाँ पर डिलीवरी में बाय करना है, इंट्राडे में या एमटीएफ में, वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि हम आपको इंट्राडे में बताते हैं तो इंट्राडे पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा एनएसई का, यानी कि हम कौन से स्टॉक बाय करना चाहते हैं और कौन से एक्सचेंज के अंदर बाय करना चाहते हैं। एनएसई यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, हम दोबारा क्लिक करेंगे तो ये आता है हमारा बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई। तो हम यहाँ पर एनएसई में ट्रेडिंग करने वाले हैं, एनएसई पर सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद ऑप्शन मिलेगा बाई क्वांटिटी का, आप कितनी क्वांटिटी बाई करना चाहते हैं। सिंपल सा आपको यहाँ पर दिखाना होता है। जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ पर दो क्वांटिटी भरना चाहते हैं तो हमने यहाँ पर दो फिल कर दिया है। आप अपने हिसाब से कितनी भी क्वांटिटी बाई कर सकते हैं। नीचे आप देखेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा मार्जिन का, यानी कि आपको यहाँ पर फाइव एक्स का मार्जिन देखने को मिलेगा, यानी कि जो हमारे स्टॉक की प्राइस है वो एक सौ सात रुपये है, तो हमें यहाँ पर दो प्राइस बाई कर रहे हैं तो हमारा यहाँ पर दो सौ चौदह रुपये हो जाते हैं। इसके बाद हमें जो यहाँ पर मार्जिन मिलता है तो हमें टोटल यहाँ पर चवालीस रुपये पे करने पड़ रहे हैं और हमारे पास बैलेंस है जो अवेलेबल वो एक सौ नौ रुपये है। तो चलिए हम यहाँ पर बाई पर क्लिक करेंगे क्योंकि हमें यहाँ पर मार्जिन देखने को मिल रहा है। इसके बाद आपका जो ऑर्डर है वो सक्सेसफुली हो चुका है। आपके सामने इंट्राडे में दो क्वांटिटी बाई हो चुकी है। आपको डन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जैसे डन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने पोजीशन पर जाने के बाद इसका रिटर्न शो करेगा कि आपको यहाँ पर कितना रिटर्न मिल रहा है, कितना प्रॉफिट मिल रहा है, वो आपके सामने यहाँ पर शो करता रहेगा। दोस्तों ये हो चुका है बाई करने का प्रोसेस। अगर आपको मान लीजिए इस शेयर में कोई दिक्कत आती है, इसे आप सेल करना चाहते हैं तो किस तरह से सेल करेंगे, क्योंकि इंट्राडे में जो भी आप यहाँ पर बाई करते हैं वो आपको तीन बज के पंद्रह मिनट से पहले यानी कि सेल करना होता है। अगर आप इसे सेल नहीं करते हैं तो आपको ऑटो सिक्योर ऑफ चार्जेस पचास रुपये तक का लग सकता है ग्रो एप्लीकेशन पर। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर वो प्रोसेस भी बता देता हूँ। सबसे पहले क्या है कि आपको उसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है जो कि स्टॉक आपने बाई किया उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का ऑप्शन मिलेगा, नीचे ऑप्शन मिलेगा एग्जिट का। आपको एग्जिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इंटरफेस दोबारा से इस तरह का ऑप्शन आता है। आपको सेम कंडीशन रखनी है, जैसे कि इंटरडे पर हमने बाई किया तो इंटरडे फिल करेंगे। इसके बाद आप कितनी क्वांटिटी को सेल करना चाहते हैं वो अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। आप सभी क्वांटिटी को यहाँ पर सेल करना चाहते हैं तो सभी को यहाँ पर सेल कर सकते हैं। इसके बाद आप मार्केट वैल्यू पर इसे बाई करना चाह यानी कि सेल करना चाहते हैं तो आपको मार्केट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर आप इसे लिमिट सेट करना चाहते हैं, कितनी लिमिट पर इसे सेल करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर लिमिट सेट कर सकते हैं। तो हम इसे मार्केट पर ही सेल करना चाहते हैं, कोई स्टॉप यहाँ पर नहीं लगाना चाहते हैं। इसके बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा सेल का, सेल पर क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि जो कि हमारा ऑर्डर है वो सक्सेसफुल हो चुका है, यानी कि हमारा जो ऑर्डर है वो भी सेल हो चुका है। यहाँ पर आपको डन पर क्लिक करना है। डन पर क्लिक करने के बाद आपको दोबारा से पोजीशन पर आना है। आपका यहाँ पर रिफ्रेशिंग होता है। रिफ्रेशिंग होने के बाद इसका जो प्रॉफिट और लॉस है आपके सामने दिखाया जाएगा। अब आप देखेंगे कि हमारे सामने हमें टोटल जो प्रॉफिट हुआ है, यानी कि कुछ ही टाइम के अंदर वो 0.26% के हिसाब से प्रॉफिट हुआ है, यानी कि हमें यहाँ पर 26 पैसे का प्रॉफिट हुआ है। अगर हम यहाँ पर ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते थे तो यहाँ पर ज़्यादा प्रॉफिट हमारा बन सकता था, पर आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर ट्रेडिंग करते समय आपको प्रॉफिट और लॉस दोनों हो सकते हैं और इसमें आपको बहुत ज़्यादा पैसा है जो लॉस में भी जा सकता है। आपको ध्यान रखना है जब भी आप ट्रेडिंग करें अपने हिसाब से करें और अच्छी तरीके से ट्रेडिंग करना चाहिए। दोस्तों इस तरीके से आप अपना इंट्राडे में बाई और सेल कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताया है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you for watching this video.